नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आप में से काफी सारे लोगों के कमेंट्स आए हैं कि सर pm Kisan योजना की 17वीं installment कब जारी होगी, यानी pm Kisan योजना की 17वीं किस्त के 2000 रुपए किसानों के खाते में आखिर कब आएंगे। क्या चुनाव के बीच में ही 17वीं installment जारी हो जाएगी या फिर चुनाव परिणाम आने के बाद pm Kisan योजना की 17वीं किस्त जारी होगी। दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं पहले भी वीडियो बना करके आप लोगों को जानकारी दे चुका हूं कि pm Kisan योजना की 17वीं installment कब आएगी, यानी किसानों के खाते में 17वीं किस्त के 2000 रुपए आखिर कब जमा होंगे। लेकिन आप लोगों ने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है, तभी आप लोग कमेंट कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि मैं जो भी वीडियो बनाता हूं आप लोग वीडियो नहीं देखते हैं और उसके बाद किसी दूसरे वीडियो को देख करके आप लोग कमेंट करते हैं कि सर बताइए, जानकारी दीजिए कि pm Kisan योजना की 17वीं installment कब आएगी। आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज कर रहे हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर रहे हैं। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि आखिर pm Kisan योजना की 17वीं किस्त के 2000 रुपए आप लोगों के खाते में कब आने वाले हैं। इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा, शुरू से अंत तक आप देखेंगे तो पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं कि आखिर आपको pm Kisan योजना की 17वीं किस्त के 2000 रुपए आखिर कब मिलने वाले हैं। अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपको बार बार वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना ही आपको यूट्यूब पर किसी दूसरे क्रिएटर के वीडियो देखने हैं और ना ही आपके मन में भ्रम रहेगा कि आखिर किस्त कब आएगी, क्योंकि मैं आपको पूरी तरह से सेटिस्फाई करने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। आपको विश्वास हो जाएगा कि जी हाँ, आपकी किस्त तभी आएगी जो मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े, आप लोगों को पूरी जानकारी दें कि 17वीं किस्त के 2000 रुपए आपके खाते में आखिर कब क्रेडिट होने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, अगर हम उस लिहाज से देखें कि pm Kisan योजना की जो 14वीं किस्त है, यानी पिछले वर्ष यह किस्त किस डेट को जारी हुई थी, तो दोस्तों पिछले वर्ष यह किस्त यानी जो 14वीं किस्त जारी हुई थी वो 27 जुलाई 2023 को जारी की गई थी। तो उस हिसाब से अगर देखें, चूंकि इस किस्त का जो समय होता है, यानी जो ये लास्ट किस्त होती है, इसका जो समय होता है वो होता है 1 अप्रैल से लेकर के 31 जुलाई तक का। तो इस बीच में सरकार इस किस्त को कभी भी जारी कर सकती है। जिस तरह से 14वीं किस्त 27 जुलाई को जारी की गई थी, उस तरह से यह किस्त भी 31 जुलाई तक जारी हो सकती है। लेकिन दोस्तों, अगर हम बात करें अभी जो 16वीं किस्त रिलीज हुई है वो कब जारी हुई है, तो दोस्तों यह 28 फरवरी 2024 को जारी की गई है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि मार्च का महीना पूरा निकल चुका है, अप्रैल का महीना आधे से ज्यादा बीत चुका है, यानी लगभग 2 महीने का समय बीत चुका है। और आप सभी को पता है कि सरकार चार-चार महीने के अंतराल पर pm Kisan योजना की दो-दो हजार रुपए की 3 किस्तें किसानों के खाते में भेजती है।
तो ऐसे में इस किस्त का जो समय है वो एक अप्रैल से इकतीस जुलाई तक का है। और आप लोगों ने पिछली किस्तों में देखा भी है कि यह किस्त जो जारी होती है वो जून से जुलाई के बीच में जारी होती है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक बड़ा फैक्टर यह है कि पूरे देश में जो लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं, तो ऐसे में pm Kisan योजना की किस्त जारी हो पाना बहुत ही मुश्किल है। बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर आपको दिखेंगे, अभी जारी हो रही, थोड़ी देर बाद जारी हो जाएगी, कल जारी हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है दोस्तों। आप लोग भ्रमित मत होइए। किस्त आप लोगों की pm Kisan योजना की जो जारी होनी है वो चुनाव परिणाम आने के बाद ही जारी होगी, उससे पहले किस्त नहीं जारी हो सकती, नहीं जारी हो सकती, नहीं जारी हो सकती। मैंने अपने आप को पिछले वीडियो में भी बताया था, लेकिन आप लोग लगातार कमेंट्स कर रहे हैं कि सर मैंने दूसरा वीडियो देखा जिसमें बताया जा रहा है कि कल जारी हो जाएगी, परसों जारी हो जाएगी। तो फिर अगर आप लोग भ्रमित होना चाहते हैं तो भ्रमित होते रहिए। मैं आप लोगों को पक्की न्यूज बता चुका हूं कि pm Kisan योजना की जो सत्रहवीं installment जारी होनी है वो चार जून को जब रिजल्ट आ जाएंगे इस देश के लोकसभा चुनाव के, उसके बाद ही जो भी नई सरकार सत्ता में आएगी, वो बीजेपी आती है, अगर दोबारा से प्रधानमंत्री मोदी जी बनते हैं तो वो किस्त को जारी करेंगे। कोई और पार्टी सत्ता में आती है, अगर उसका कोई प्रधानमंत्री बनता है तो वह इस सत्रहवीं किस्त को जारी करेगा। कुल मिलाकर के चार जून को जो चुनाव के परिणाम आने हैं, नया प्रधानमंत्री शपथ लेगा। उसके बाद आप सभी को पता है कि देश में आचार संहिता लगी हुई है, सभी जो सरकारी कर्मचारी हैं उनकी चुनाव में ड्यूटी लगी हुई है, फिर चाहे वो बैंकर हो या कृषि विभाग के कर्मचारी हो, तो किस्त का जारी कर पाना कोई इतना आसान काम नहीं है। आप सभी को पता है बहुत बड़ी मशीनरी लगती है जब किस्त रिलीज की जाती है और बहुत बड़े संख्या में कर्मचारियों की भी जरूरत पड़ती है। तो ऐसे में कृषि विभाग तो पूरा का पूरा व्यस्त है इस समय चुनाव में, बैंकर भी व्यस्त है चुनाव कराने में, तो ऐसे में किस्त जारी कौन करेगा भाई? अगर प्रधानमंत्री जी को सिर्फ बटन दबाना हो तो, तो कल दबा दें, लेकिन उसकी जो सारी व्यवस्थाएं करनी होती है किसानों के खाते तक पैसे पहुंचाने की, उसके लिए सभी कर्मचारी काम करते हैं। तो वो कर्मचारी चूंकि इस समय चुनाव की ड्यूटी में व्यस्त हैं, तो जब तक चुनाव के परिणाम नहीं आ जाते किस्त रिलीज नहीं की जाएगी। चार जून को चुनाव परिणाम आ जाएंगे। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि बीस से, बीस जून से लेकर के बीस जुलाई के बीच में, ये एक महीने का समय है दोस्तों, बीस जून से बीस जुलाई के बीच में मुझे पूरी उम्मीद है कि pm Kisan योजना की यह सत्रहवीं किस्त रिलीज हो जाएगी। बाकी इससे रिलेटेड जैसे ही कोई अपडेट आता है तो मैं उस पर वीडियो बना करके आप लोगों को जानकारी सबसे पहले दूंगा। लेकिन आप लोग इस चीज को दिमाग में अच्छी तरह से बैठा लीजिए कि चार जून से पहले किसी भी हालत में किस्त जारी नहीं हो सकती, जब तक इस देश में नया प्रधानमंत्री नहीं चुन लिया जाएगा, चाहे वो प्रधानमंत्री मोदी जी ही चुने जाएं या कोई और चुना जाए, जब तक उसे चुन नहीं लिया जाएगा, वो शपथ ग्रहण नहीं कर लेगा, वो कार्यभार नहीं संभाल लेगा, तब तक सत्रहवीं किस्त जारी नहीं होगी। और ये शपथ ग्रहण और कार्यभार संभालने में बीस जून तक का समय लग जाएगा। तो बीस जून के बाद ही आप लोग उम्मीद करिए कि pm Kisan योजना की सत्रहवीं installment रिलीज होगी। अगर उससे पहले आप उम्मीद लगाए बैठे हैं तो आपकी उम्मीद बेकार है, आप उम्मीद लगाए बैठे रहिए, किस्त आपको बीस जून से पहले नहीं मिलने वाली। बाकी मैंने आपको बताया कि इससे रिलेटेड जैसे ही कोई अपडेट आता है किस्त को जारी करने को लेकर के, तो मैं उस पर वीडियो बना करके आपको सबसे पहले दूंगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।